Good morning everyone, welcome to Economic Times daily analysis and explanation series. आज है fourteen of December and day है ट्यूसडे। सबसे पहले कल मैंने एक क्वेश्चन पूछा था कि इंश्योरेंस सेक्टर के अंदर रेगुलेटरी अथॉरिटी कौन सी है, तो वहाँ पर उसका आंसर था I R D A, insurance regulatory development authority. तो बेसिकली एक ही पर्सन ने सही आंसर दिया था उसका कमेंट्स के अंदर। तो आज से हम वापस एक क्वेश्चन वाला ये शुरू कर लेते हैं। तो आज आपको कमेंट करना है कि रिटेल इन्वेस्टर का बेसिक मीनिंग क्या होता है, ये आपको कमेंट करके बताना है। अगर आप चाहें तो आप हेल्प वेल्प कुछ भी ले सकते हैं। अब स्टार्ट करते हैं फर्स्ट न्यूज़ से। अगेन मैंने सारे आपके लिए नोट्स बना रखे हैं, तो यहाँ पर आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे। तो अगर आपको ये चाहिए तो ये आपको TELEGRAM GROUP पे मिल जाएंगे, वो आपको नीचे उसका लिंक है उसका भी। अब स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पेज की फर्स्ट न्यूज़ से। Banks seek more time for borrowers to meet norms. तो इसके अंदर क्या है कि कुछ नॉर्म्स की बात हो रही है, तो यहाँ पर गवर्नमेंट एक स्कीम स्टार्ट करना चाह रही है कोविड रिलेटेड स्ट्रेस फ्रेमवर्क, जो आपको फर्स्ट पॉइंट में दिखेगा। इसके अंदर क्या है कि यहाँ पर गवर्नमेंट या आरबीआई आप कह सकते हैं, गवर्नमेंट और आरबीआई मिलकर के कॉर्पस यानी फंड प्रोवाइड करने वाले हैं आपके कोविड से रिलेटेड लोन्स के लिए बैंक्स को। तो यहाँ पर क्या बात हो रही है कि अभी सेंट्रल बैंक कमर्शियल बैंक को लोन देने की बात करें कोविड रिलेटेड चीज़ों के लिए, कि वो आगे लोगों को लोन दे सके। तो ये है। अब इसमें क्या हुआ है कि यहाँ पर बैंक्स को कुछ नॉर्म्स अगर वो मीट करते हैं, कुछ क्राइटेरिया बना हुआ है जिसको वो मीट करते हैं अगर, तो वो इसके लिए एलिजिबल होंगे इस पूरे फ्रेमवर्क के लिए। अब यहाँ पर इस फ्रेमवर्क के एलिजिबिलिटी के लिए जो उनको नॉर्म्स फुलफिल करने हैं उसके लिए पहले डेडलाइन थी मार्च 2022, मार्च 2022 उसके लिए डेडलाइन थी। उसमें वहाँ पे वही हुआ कि इसको एक्सटेंड कर देना चाहिए, इसकी बहुत सारी प्रोटेस्ट हुई, मतलब बहुत ज़्यादा बैंक्स ने रिक्वेस्ट किया, तो वहाँ पर आरबीआई ने उसको एक्सटेंड कर दिया छः महीने से और अक्टूबर 2022 में इसको कर दिया। अब वापस से एक्सटेंशन की ही डिमांड हो रही है इस न्यूज़ के अंदर। तो पहले तो बैंक्स जो मेन है इसके लिए, और आईबीए, आईबीए मतलब है इंडियन बैंक्स एसोसिएशन। तो अब बैंक्स का एक तरीके से अगर देखो सारे बैंक्स तो बहुत सारे बैंक्स हैं, बट सब बैंक्स को रिप्रेजेंट करने वाली एक अथॉरिटी है, एसोसिएशन है, तो वो आईबीए है। अगर कोई आईबीए बात कहता है बैंक से रिलेटेड तो जनरली सारे बैंक्स उसको एक्सेप्ट कर रहे होते हैं, और वो तभी कहता है बात जब सारे बैंक्स एक्सेप्ट कर रहे होते हैं। तो आईबीए और बैंक्स ने इंडिविजुअली लेटर्स लिखे हैं और बोला है आरबीआई को कि आप इस डेडलाइन को मार्च 2023 तक एक्सटेंड कर दो, छः महीने और पूरे। तो इस तरीके से है सारा, ताकि हमें और टाइम मिल जाए बेसिकली कि और ज़्यादा वो आ, अपने क्राइटेरिया वगैरह को ठीक से मीट कर सकें, वो सब कर सकें। और ये जो कमाथ पैनल लिखा है मैंने, वो बेसिकली ये है कि जो एक कमेटी बनी है इस कोविड रिलेटेड स्ट्रेस फ्रेमवर्क वाली, उसको लीड कर रहे हैं तो ये मैंने उनका विकीपीडिया भी खोल के रख दिया है। यहाँ पर ये ची फॉर्मर चीफ है new development bank of BRICS BRICS countries. BRICS basically एक पांच कंट्रीज़ का ग्रुप है जिसके अंदर जो ब्रिक्स है हर लेटर से ही कंट्री है, Brazil, Russia, India, China and S से भी है साउथ अफ्रीका। और अगर आप थोड़ा सा और नीचे देखेंगे तो इन्होंने इन्फोसिस के चेयरमैन के तरीके से भी सर्व किया। तो खैर चलते हैं आगे हम इसके ऊपर। तो ये कमात इसलिए लिखा था पैनल कि उन वो लीड करते हैं इस कमेटी को। तो हमने पूरी पहली न्यूज़ कवर कर लिया। Now second news, Tata said to be in talks with M S for digital ventures. यहाँ पर बहुत बेसिक न्यूज़ है। एम एस मतलब यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट। तो पिछले साल क्या हुआ था, जियो ने, रिलायंस जियो ने एप्पल और गूगल और फेसबुक इन तीनों को एज एन एंकर इन्वेस्टर अपनी कंपनी में मतलब उन्होंने इन्वेस्टमेंट की थी और उसके बाद उन्होंने ट्वेंटी बिलियन रेज किए थे। ट्वेंटी बिलियन मतलब बहुत ही बड़ा अमाउंट हो गया एक तरीके से। तो वो रेज किए थे जिसके हेल्प से ही मतलब जियो ने इतना ज़्यादा एक्सपेंड किया है बाकी काफ़ी सारी इन्वेस्टमेंट्स चीज़ों बिजनेसेस के अंदर। अब यहाँ पर टाटा भी अपने बिजनेस के अंदर यही चीज़ करने जा रहे हैं और लाइक रिलायंस जियो ही कर रहे हैं वो। तो उनके जो एग्जीक्यूटिव चेयरमैन हैं चंद्रशेखरन, उन्होंने ये बात बोली है कि लाइक रिलायंस जियो ही कर रहे हैं वो चीज़ें। तो वो सबसे पहले माइक्रोसॉफ्ट को एज एन एंकर इन्वेस्टर ला रहे हैं। अब मैंने जो पहले आपको एंकर इन्वेस्टर बताया था वो ये था कि आईपीओ से पहले अगर कोई कंपनी लाती है तो एंकर इन्वेस्टर का लिटरल मीनिंग तो वही होता है, बट यहाँ पर एंकर इन्वेस्टर का लिटरल मीनिंग नहीं है, वो एंकर इन्वेस्टर जैसे माइक्रोसॉफ्ट को ला रहे हैं। यानी कि आईपीओ में क्या होता है, आप एंकर इन्वेस्टर को लाते हैं और वो अपने शेयर को सेल कर देता है बाद में, और क्या होता है कि वो आपको आईपीओ में पूरी हेल्प करता है और आईपीओ में फिर क्या होता है, आपके पास फंड्स आते हैं। तो यहाँ पर वो फंड्स रेज करने वाले हैं और उससे पहले फंड्स रेज करने से पहले वो माइक्रोसॉफ्ट को एज एन एंकर इन्वेस्टर लेके आने की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर वही है कि माइक्रोसॉफ्ट इनको अभी 2.5 बिलियन की फंडिंग देने वाला है, जो सेकंड पॉइंट में आपको दिखेगा। और वो टाटा के साथ पार्टनर भी करेगा, मतलब उनके बिजनेस के अंदर भी वर्क करवाएगा उनके साथ एक डिजिटल वेंचर के लिए। डिजिटल वेंचर क्योंकि वो इतनी एक ओनरशिप का पार्ट बन जाएगा तो वो मैनेजमेंट में भी आ सकता है। तो एक डिजिटल वेंचर टाटा अपना शुरू करने वाला है, तो उसके लिए एम एस भी उसके साथ रहेगा यहाँ पर। तो इतनी कोई खास इसके अंदर न्यूज़ नहीं थी, बट एंकर इन्वेस्टर का सेकेंड मीनिंग आपको यहाँ पर पता चल सकता है। नौ ये श्रीराम ग्रुप से रिलेटेड एक न्यूज़ है। इसके अंदर हमने ये पहले भी न्यूज़ खैर देखी हुई है। Shriram group basically financial services के अंदर बहुत ही बड़ी कंपनी है और इनका फाइनेंसेस अभी खुद अच्छे से नहीं चल रहे थे काफ़ी टाइम से पहले। तो अब यहाँ पर क्या हुआ है, इनकी दो कंपनीज है। पहली है श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस लिमिटेड। ये बेसिकली कमर्शियल व्हीकल्स को लोन देने के लिए, आप होम लोन सॉरी आप कार लोन ले लो यहाँ से, तो वो सब चीज़ें वाली कंपनी है ये। दूसरी है Shriram city union finance limited. ये है कि आपके होम लोन वाली कंपनी या फिर आपके जो हाउसिंग इक्विपमेंट्स के लिए जो थोड़े बहुत लोन चलते हैं ना, कि आपने वॉशिंग मशीन को ईएमआई पे ले लिया, तो वो वैसे जो लोन वहाँ पे है फाइनेंस करवा लिया किसी भी रिटेल की चीज़ को या कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ को, तो वो उसमें एक कंपनी काम करती है। और श्रीराम ग्रुप इस कंपनी को श्रीराम कैपिटल लिमिटेड के नाम से होल्ड करता है कंपनी को। अब ये जो तीनों कंपनीज है ये मर्ज करने जा रहा है श्रीराम ग्रुप और तीनों को मिला करके एक ही कंपनी बना देगा, श्रीराम फाइनेंस लिमिटेड। तो ये एक कंपनी बन जाएगी और ये हर तरीके का लोन यही प्रोवाइड करा करेगी फिर, जो ये तीनों दोनों कंपनीज करती थी पहले। अब ये ये जो कंपनी है ये मर्ज होने के बाद largest retail N B F C non banking financial corporation बन जाएगी इंडिया का। अब आपको लग रहा होगा एन बी एफ सी क्या होता है और रिटेल क्या होता है। तो सबसे पहले क्या होता है, एन बी एफ सी का मीनिंग होता है एक ऐसी कंपनी जो लोन वगैरह दे, थोड़े बहुत आपके डिपॉजिट वगैरह सबमिट करवाए, बट वो दरअसल बैंक नहीं है। बैंक का भी मेन काम यही होता है, बट इसका मेन काम ये नहीं है। इसका मेन काम सिर्फ लोन प्रोवाइड करना है, डिपॉजिट्स लेना इसका मेन काम नहीं है। और श्रीराम फाइनेंस लिमिटेड के केस में तो ये डिपॉजिट लेते भी नहीं है, तो लोन लेना इनका मेन काम, लोन लेना और देना इनका मेन काम हो जाता है। तो ये एन बी एफ सी होता है और ये काफ़ी डिफरेंट होते हैं बैंक से, तो और बाकी फाइनेंसेस में ही डील करते हैं। और रिटेल का क्या मीनिंग होता है? रिटेल का मीनिंग होता है ऐसी एन बी एफ सी जो डायरेक्टली कंज्यूमर से डील करे। बीच में और भी ऐसी एन बी एफ सी हो सकती हैं जो सीधा दूसरी कंपनी से ही डील करती हो, वहाँ पे कोई इंस्टीट्यूशन नहीं आता हो, तो वो रिटेल एन बी एफ सी नहीं होंगी। तो रिटेल एन बी एफ सी के अंदर लार्जेस्ट है ये कंपनी इंडिया के अंदर, मतलब हो जाएगी जब ये मर्जर करके होगा। ना पेज फाइव के ऊपर हम आ गए हैं, क्योंकि बीच में क्या होता है प्योर पॉलिटिक्स का पेज है, सॉरी प्योर पॉलिटिक्स का पेज है, और इसके अलावा एक पेज के ऊपर पूरे के ऊपर ऐड है यहाँ पर। तो इसके अंदर ये पहली news, R B I may let rupee slide further. तो आर बी आई रुपी को और गिरने दे सकता है। अच्छा, आर बी आई कैसे गिरने दे सकता है? क्योंकि आर बी आई के पास इतना कंट्रोल रहता है अपने रुपी को आ, मतलब इन्फ्लुएंस करने का। तो गिरने का मतलब, गिरने देने का मतलब क्या होता है, स्लाइड फर्दर का मीनिंग क्या होता है कि एक्चुअली में वैल्यू बढ़ रही होगी। जैसे कि यहाँ पर मैंने लिखा है सेवेंटी थ्री से सेवेंटी फाइव हो गया, तो यहाँ पे आपको देखने से लग रहा है कि बढ़ गया, मतलब अच्छी बात है रुपी के लिए, बट ये बुरी बात है एक्चुअली में, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि सेवेंटी थ्री रुपीज़ का आपको एक डॉलर मिल रहा था पहले, क्योंकि हम डॉलर में ज़्यादा देखते हैं इसको, और अब सेवेंटी फाइव रुपीज़ का एक डॉलर मिल रहा है। तो एक तरीके से क्या है, डॉलर स्ट्रेंथन हो गया। ये दूसरी तरीका है इस बात को कहने का कि रुपी वीक हो गया। तो यहाँ पर अगर रुपी वैसे देखने में लगता है कि बढ़ गया है, तो वो रुपी एक्चुअली में गिरा होता है, स्लाइड हो गया होता है। तो यहाँ पर ये हुआ है। अब न्यूज़ के अंदर ये तो मैंने एग्जांपल दिया seventy three to seventy five, तो मंडे को क्लोजिंग हुई थी seventy five point seven seven rupees पर, और यहाँ पर जो न्यूज़ के अंदर है वो ये मेंशन किया गया है कि ये लाइकली है कि वो टच कर जाए 76.30 पैसे के लेवल्स को और 76.50 पैसे के लेवल्स को टच कर सकता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये बढ़ते हुए लेवल्स हैं, यानी 75 से ऊपर है 76.30, 76.50, तो इस तरीके से। नाउ सेकंड पॉइंट के अंदर है डाटा पैटर्न्स आईपीओ। इसके अंदर क्या है कि ये जो पेज है पूरा जो ईटी मार्केट्स वाला, उसके ऊपर डाटा पैटर्न्स का आईपीओ की ही डिटेल थी पूरी। तो मैंने जस्ट यहाँ पे ये चीज़ लिख दी है, अगर आप चाहें तो देख भी सकते हैं। तो ये रहा पूरा डाटा पैटर्न्स के बारे में ही लिखा हुआ है सब कुछ। तो मतलब वो ये कि इसको हम ज़्यादा कवर नहीं कर सकते हैं कुछ भी इसके अंदर, ऐसा नहीं है। तो हम आगे चलते हैं अब। ना इसके अलावा ये हमारा एक तो उसका पूरा पेज हो गया। ना सेकंड पेज, पेज सिक्स पे हम आ गए हैं। पेज सिक्स पे काफ़ी अच्छी न्यूज़ है यहाँ पर। पहली, SEBI moves to break the tip and click nexus. अब इसके अंदर बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है, आपने इंस्टाग्राम या फिर टेलीग्राम वगैरह पे देखा होगा, टेलीग्राम पे हमारा भी ग्रुप है, तो पर वैसा ग्रुप नहीं है जो मैं मेंशन कर रहा हूँ अभी। टेलीग्राम पे हमारा भी ग्रुप है और आपने उसके अंदर भी काफ़ी सारे लोग ऐसी वाली चीज़ें सेंड करते रहते हैं। क्या है कि वो उन्होंने TELEGRAM ग्रुप्स ऐसे बना रखे हैं जिसके ऊपर वो स्टॉक टिप देते हैं। स्टॉक टिप आप समझ रहे हैं कि ये वाला स्टॉक बाय कर लो अच्छा होएगा, ये इतने लेवल पे पहुंचने वाला है, इसका टारगेट ये है, स्टॉप लॉस आप ये रखना। तो ये सब जो टिप देने वाला काम होता है ये इलीगल है, सीधी सी बात है। तो ये इलीगल है और इसके लिए सेबी के पास राइट्स उसको मिले हुए हैं कि वो जो, जो बंदा ऑपरेट कर रहा है इस चीज़ को, वहाँ पे फिजिकली जाके उसको सीज़ कर सकते हैं। मतलब ऐसे नहीं है कि उसको इंटरनेट पे ही थ्रेट कर सकते हैं और बंद करवा सकते हैं, ये भी कर सकते हैं इनडायरेक्टली, बट जो पावर मिली हुई है उसके तहत क्या कर सकते हैं कि वो फिजिकली जा सकते हैं जो वो लोकेशन जहाँ पर वो है और फिर उसको सीज़ करवा सकते हैं यहाँ पर। तो अब सेबी ने यही किया है। और मैं आपको बता दूँ, जैसे सेकंड पॉइंट के अंदर लिखा है, ये जो पावर है, SEBI got power to search and seizure in 2014। तो 2014, 2014 के अंदर उनको ये पावर मिली है ऑफलाइन जाके, मतलब इस तरीके से जाके ये सर्च करवा सकते हैं कि आप क्या कर रहे हैं और सीज़ कर सकते हैं आपके डिवाइसेस को, उन सब चीज़ों को। तो आरबीआई ने वैसा ही, सॉरी सेबी ने वैसा ही किया है यहाँ पर। और ब्रेक द टिप जो उसके अंदर लिखा है हेडलाइन के अंदर, वो भी यही है कि टिप्स जो देते थे लोग टेलीग्राम के ऊपर स्पेसिफिकली, उनको बंद करवाया यहाँ पर। Crack down against the circulation of tips, जो मैंने ब्रैकेट में खुद लिख दिया, stocks over platforms like Telegram, WhatsApp etcetera. तो इस तरीके से बाकी, बाकी आप अगर आर्टिकल को पढ़ेंगे उसके अंदर काफ़ी सारी डिटेल और भी दी हुई है कि कहाँ पे थे कुछ अहमदाबाद के आसपास, कि काफ़ी सारी चीज़ों को, मतलब वहाँ पे काफ़ी सारे ग्रुप्स ऐसे बने हुए थे ऑफलाइन जाके जहाँ पे सेबी ने ये एक्शंस लिए हैं। तो इस तरीके से पूरा। नाउ एक और न्यूज़ है इसके अंदर, जो तेगा इंडस्ट्रीज़ थी इसका आईपीओ भी चल रहा था और अब इसकी लिस्टिंग हो चुकी है कल। काफ़ी अच्छी लिस्टिंग हुई, 68% प्रीमियम के ऊपर लिस्टिंग हुई है। 453 के रुपीज़ के ऊपर आपको ये आईपीओ के अंदर मिल रहा था और अब 760 रुपीज़ पर ही पहुंच गया है। तो काफ़ी अच्छा इसका आईपीओ रहा है। खैर उसके अलावा for the first time annual SIP inflows cross the 1 lakh crore mark till November only. तो ये थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स है यहाँ पर। एनुअल एसआईपी इनफ्लोज का मीनिंग ये है कि इक्विटी शेयर्स के अंदर जो लोग एसआईपी करवाते हैं तो एसआईपी का इनफ्लो वन लाख करोड़ का मार्क क्रॉस कर गया है। वन लाख करोड़ मतलब जैसे वन करोड़ होता है, टू करोड़ होता है, ऐसे ही वन या टू की जगह पे वहाँ पे वन लाख हो गया। तो वन के पीछे पाँच जीरो, फिर उसके पीछे सात जीरो, इतना बड़ा अमाउंट है इसका। मतलब मैं थोड़ा एग्जैजरेट कर रहा हूँ बट ये बताने के लिए ज़रूरी था। तो एनुअल एनुअली जो लोग एस आई पी कराते हैं वो, और पहली बार ये हुआ है और ये नवंबर तक ही हाईएस्ट पे पहुँच गए हैं, तो अभी तीन महीने और बचे हैं अगर हम लिटरली देखें तो। तो पहले का रिकॉर्ड इसका है कि ट्वेंटी नाइनटीन के अंदर ninety eight thousand six hundred twelve crore पे था ये। और इसके अलावा जो फर्स्ट पॉइंट के अंदर मैंने बात लिखी है एमफी, तो ये है association of mutual funds in India. तो जैसे मैंने आपको बैंक्स की एक एसोसिएशन बताई थी कि जो आपकी इंडियन बैंक्स एसोसिएशन है, तो उसी तरीके से ही म्यूचुअल फंड्स की एक एसोसिएशन है। ये म्यूचुअल फंड्स का फेस आप तरीके से कह सकते हैं कि ये जो बोलते हैं वो म्यूचुअल फंड्स जनरली एग्री कर रहे होते हैं, और म्यूचुअल फंड्स को अगर कोई बात अपनी रखनी होती है गवर्नमेंट वगैरह में तो वो एमफी के थ्रू ही जनरली रख रहे होते हैं। तो इस तरीके से है पूरा। और एमफी ने ही ये डेटा रिलीज़ किया है जो एस आई पी वगैरह का है, इसीलिए मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया। नाउ थर्ड पॉइंट जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग सा है कि individuals constitute fifty four point nine percent of the total funds. तो यहाँ पर जो म्यूचुअल फंड्स के अंदर अभी टोटल फंड्स चल रहे हैं, मतलब टोटल उसके अंदर ए यू एम बोलते हैं, असेट्स अंडर मैनेजमेंट, जो उनके पास हैं टोटल, उसके अंदर से 55% लगभग इंडिविजुअल्स ही ओन करते हैं। इंडिविजुअल्स का मीनिंग हुआ कि जो छोटे इन्वेस्टर्स होते हैं वही ओन करते हैं यहाँ पर। ऐसा नहीं है कि सिर्फ कंपनीज या फिर गवर्नमेंट ही इन्वेस्टमेंट कर रही है, इंडिविजुअल्स ही सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। अगर हम लिटरल सेंस के अंदर देखें तो यहाँ पर 55% इससे ज़्यादा नहीं हो सकता कोई भी इंडिविजुअल बॉडी या कंपनी वगैरह। तो ये हमने देख लिया यहाँ पर पूरा। ना November retail inflation at three month high. तो यहाँ पर नवंबर के अंदर या हर मंथ के अंदर बोलना चाहिए, हर मंथ के अंदर retail inflation, urban inflation, rural inflation और होलसेल इन्फ्लेशन, ये चार पांच क्राइटेरिया मैंने आपको चार ही बताए, बट इसके अलावा भी हो सकते हैं कि कुछ निकालते हो। तो चार पांच ये क्राइटेरिया की इन्फ्लेशंस निकाली जाती हैं और हर तीन महीने में क्वार्टर वाइज क्वार्टर इन्फ्लेशन जो प्रॉपर इन्फ्लेशन है वो निकाली जाती है। तो अब यहाँ पर क्या है कि नवंबर मंथ की रिपोर्ट्स आ रही हैं। तो नवंबर मंथ की रिटेल इन्फ्लेशन की अगर हम बात करेंगे तो वो 4.9% पर टच कर गई है यहाँ पर, और पिछले महीने 4.5% के आसपास थी, और ये तीन महीने के हाई पे चली गई, यानी कि जैसे पिछले महीने भी इससे कम थी, उससे पिछले महीने भी 4.9% से कम ही थी, बट उससे पहले जो आपका नवंबर, अक्टूबर और जो अगस्त महीना था, अगस्त के अंदर 5.60% के आसपास थी। अगर आप चाहें तो मैं आपको दिखा भी सकता हूँ, पेज सेवन के ऊपर है।
यहाँ पर है पेज सेवन पे आप देख सकते हैं कि five point sorry five point three percent के आसपास है। फाइव पॉइंट थ्री परसेंट के आसपास जुलाई के अंदर थी एक्चुअली में फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट के आसपास। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहले काफ़ी ज़्यादा भी इससे रही है, जबकि रिकवरी का टाइम चल रहा था इस टाइम पे तो। तो खैर इसके अलावा हमने आगे देखते हैं कि क्या लिखा है। फूड प्राइसेस, हाँ ये काफ़ी अच्छी बात है। क्या हुआ था कि ये सी पी आई डेटा है, मतलब कंज्यूमर कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का डेटा है, मतलब वही कि इन्फ्लेशन का जो डेटा है। तो इसके अंदर जब ये बता रहे थे तब इन्होंने एक काफ़ी अच्छा पॉइंट या कंक्लूजन टाइप की चीज़ें बताई। इसके अंदर इन्होंने बोला कि फूड प्राइसेस में जो इन्फ्लेशन आया है वो काफ़ी ज़्यादा है। फूड प्राइसेस में इतना इन्फ्लेशन आया है कि जो फ्यूल प्राइसेस अभी नवंबर मंथ के अंदर डाउन गए हैं, क्योंकि आपको पता होगा कि फर्स्ट नवंबर को दिल्ली गवर्नमेंट ने एक्साइज ड्यूटी जो होती है आपके पेट्रोल के ऊपर, उसको थर्टी परसेंट थी पहले वो। मैं आपको थोड़ा सा एक बार बता ही देता हूँ क्या होता है कि जैसे पेट्रोल का एक बेस प्राइस होता है, पेट्रोल का एक बेस प्राइस होता है, वो अभी थर्टी रुपीज़ से फिफ्टी रुपीज़ के आसपास चल रहा है, मेरे को एग्जैक्ट नहीं यहाँ पे याद है। तो उसके ऊपर बहुत सारे टैक्सेस, एक्साइज ड्यूटी वगैरह वगैरह लगते हैं, क्योंकि बहुत सारे जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट अपना टैक्स लेती है, उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट अपना टैक्स लेती है, फिर ये स्टेट गवर्नमेंट के पास एक और राइट है कि वो एक्साइज ड्यूटी भी ले सकती है, फिर सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी एक्साइज ड्यूटी लेती है। तो ये चार तरीके के टैक्सेस मेनली लगते हैं, और बाकी और भी रीजनल जगहों पर कुछ और भी लग सकते हैं, बट मेनली चार ही होते हैं जो यहाँ पर लगते हैं। और उसके बाद आपके प्राइस जो है हंड्रेड रुपीज़ के आसपास लगभग पहुँच जाते हैं। और अभी आपने थोड़े टाइम पहले देखा होगा कि हंड्रेड एंड फाइव के आसपास पहुँच गया था। अब यहाँ पर हुआ क्या है कि दिल्ली ने अपने जो एक्साइज ड्यूटी वाला पार्ट है इसका, ये पहले थर्टी परसेंट पर था, इसको स्लैश करके नाइनटीन परसेंट समथिंग कर दिया, नाइनटीन पॉइंट फोर परसेंट है शायद, मैं भी निकले नाइनटीन ही लिख देता हूँ सिर्फ, तो नाइनटीन परसेंट पर कर दिया है। और उसकी वजह से क्या हुआ है कि प्राइसेस वापस से नाइन्टी रुपीज़ के प्लस माइनस में आ गए हैं, यानी नाइन्टी फाइव रुपीज़ के आसपास आ गए हैं लगभग। तो इस तरीके से आपका कि यहाँ पर ये वाली चीज़ कम होने की वजह से फ्यूल प्राइसेस कम हुए हैं, और ये फर्स्ट नवंबर को ही हो गया था। तो फर्स्ट नवंबर के बाद पूरे नवंबर फ्यूल प्राइसेस एक तरीके से आप कह सकते हैं कम रहे हैं। तो अब यहाँ पर जो मैं बात बता रहा था वापस आते हैं कि फूड प्राइसेस इतने बढ़े हैं कि फ्यूल प्राइसेस कम होने के बावजूद भी थ्री मंथ हाई पर चला गया इन्फ्लेशन। तो फूड प्राइसेस ने फ्यूल प्राइसेस को भी अपने अंदर मतलब इसे मर्ज करवा लिया, फिर भी ओवरऑल इन्फ्लेशन ही रहा है इकोनॉमी के अंदर, क्योंकि फ्यूल प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा घटे हैं। खैर उसके अलावा सी पी आई ये डेटा होता है ये, पर ये सी पी आई कोई इंस्टीट्यूट नहीं है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, ये तो डेटा का नाम है, और जो ये डेटा निकालती है वो मिनिस्ट्री है, ministry of statistics and plan implementation, M S P I भी इसको बोलते हैं, और एम एस पी आई नाम से काफ़ी सारे इंडेक्सेस भी चलते हैं। खैर उसके अलावा मतलब एम एस पी आई है जो बेसिकली ये डेटा सारा निकालती है। अब आगे चलते हैं, लास्ट न्यूज़ है, पेज इलेवन के ऊपर थी ये। इसके अंदर क्या है, India UAE to conclude trade pact talks by next month.
तो हमने पहले भी ये देखा था कि इंडिया और यूएई के ट्रेड रिलेशंस में काफ़ी ज़्यादा मतलब पॉजिटिव चीज़ें होने वाली हैं और जनवरी के आसपास ये अब बात आ रही है, मतलब न्यूज़ आ रही है कि ये जो ट्रेड पैक्ट है जिसका नाम CEPA है, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप अग्रीमेंट, तो ये जो एक्ट है मतलब पैक्ट है एक तरीके से एग्रीमेंट है, ये पूरा हो जाएगा जनवरी तक। और इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था कि इंडिया से स्पाइसेस, चीज़ वगैरह वगैरह जा रही होंगी और दुबई से भी काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स इंपोर्ट हो रहे होंगे ड्यूटी फ्री तरीके से, तो वो है। और इसके अंदर अब कोविड वैक्सीन्स भी इंक्लूड कर दी गई हैं, क्योंकि अगर ओमिक्रॉन वेरिएंट आता है तो उससे रिलेटेड जो वैक्सीन्स हैं, जो भी चीज़ें हैं, वो भी अब इसके अंदर इंक्लूड कर दी गई हैं। अगर आप जो न्यूज़ है उसको पढ़ेंगे तो आपको कोविड वैक्सीन से समझ में आएगा, बट जो मीडिया न्यूज़ है टीवी के ऊपर जो मतलब होते हैं अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे आपको सिर्फ वैक्सीन ही बोला जाएगा। तो ये अभी क्लियर नहीं है पर्सनली मुझे भी कि सिर्फ वैक्सीन इसके अंदर इंक्लूड की गई है, यानी कि फ्यूचर में कुछ अगर नई बीमारी आती है तो उसकी वैक्सीन भी, या फिर सिर्फ कोविड की वैक्सीन के बारे में बात की गई है। तो अभी हम कोविड को ही लिख लेते हैं क्योंकि आ, मतलब जो economic times है उसने कोविड को ही बोला है उसके अंदर, अपने आर्टिकल के अंदर। तो बाकी हमने पूरा देख लिया है। इसके अलावा दो पॉइंट्स हैं छोटे, वो आपके जीके वाली सेंस में थोड़े इंपॉर्टेंट हो सकते हैं किसी के लिए हों। तो पहला पॉइंट तो यहाँ पर ये है, मैं आपको दिखाई देता हूँ, ये है कि यहाँ पर ओमिक्रॉन के बावजूद भी एक निबरी इंडेक्स निकलता है। ये हमने पहले भी देखा था, नोमुरा बिजनेस रिजम्पशन करके इंडेक्स होता है, ये हर वीक निकलता है। इसमें पता चलता है कि पिछले वीक के कंपैरिजन में इस वीक कितना मतलब वो रहा, कितना बिजनेस और रिज्यूम हो पाया और, और नई नई जगहों पर जहाँ पे पहले बंद था पिछले वीक में। तो पहले ये 112 पर था और अब ये बढ़ के 115.8 पर चला गया है, जो कि काफ़ी बड़ा इंक्रीज़ नहीं है। तो मैंने इसलिए उसमें ढंग से कवर नहीं किया, इसको लिखा नहीं है वहाँ पर। तो बाकी चाहे तो आप इसके अंदर देख भी सकते हैं, काफ़ी सारा इसके अंदर इन्होंने डेटा दिया हुआ है। तो वही है कि नवंबर की रिपोर्ट्स आने लगी हैं काफ़ी सारी, तो ये भी आ रही है आप यहाँ पर। तो ये हमने देख लिया। इसके अलावा जो मैं फैक्ट्स की बात कर रहा था वो देख लेते हैं। तो एक टाइटल होता है यहाँ पर, टाइम मैगजीन जो होती है वो निकालती है पर्सन ऑफ द ईयर. तो पर्सन ऑफ द ईयर का टाइटल इलॉन मस्क को मिला है 2021 के अंदर। तो ये छोटा सा डेटा हो सकता है आपके लिए कभी यूज़फुल हो। दूसरी बात, एक और डेटा था, मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, जो मिस यूनिवर्स बनी है वापस से इंडिया की, तो सॉरी, जो यहाँ पर हरनाज संधू बनी है, और ये 21 ईयर्स के बाद इंडिया को टाइटल मिला है, मतलब मिस यूनिवर्स का वापस से। तो ये हमने यहाँ पर पूरा देख लिया। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। और ये जो एडिटोरियल वाला पेज है ये हम कवर नहीं करते, काफ़ी सारे लोग पूछ रहे थे कमेंट्स के अंदर कवर करना चाहिए आपको। तो पर्सनली मैं अभी एडिटोरियल्स खुद रीड करना मैंने स्टार्ट किया हुआ है, तो हो सकता है फ्यूचर के अंदर हम कभी इसको करें, बट अभी के लिए कम से कम नहीं करते हैं। तो that's it and thanks for watching. अगर आपको ये वाले जो नोट्स थे जो मैंने आपको जिससे पूरी वीडियो बनाई है, सॉरी जो ये थे, तो अगर आपको ये चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं, तो आप बेसिकली TELEGRAM GROUP को ज्वाइन कर सकते हैं नीचे। तो that's it and thanks for watching.